समुद्री तूफान बिपरजॉय कुछ ही घंटों के अंदर भारतीय जो तट है वो टकराने वाला है। बात करते हैं Coast Guard के आईजी मनीष पाठक से। सर बताएँ, जो बिपरजॉय जो टकराने वाले हैं, क्या उसकी अब स्थिति है?
आप मैप पे देख सकते हैं कि वो गुजरात के पास पहुंच चुका है और शाम तक Landfall होने की उम्मीद है।
तो क्या उसकी स्पीड कितनी होगी सर, और समुद्र की लहरें कितनी होगी?
विंड स्पीड तकरीबन 110 से 150 के बीच में वेरी करेगी। सी स्टेट 6 से 7 होगा, दैट इज वेव हाइट कम से कम 5 से 6 मीटर की होगी वहां पर।
और उससे निपटने की खास तौर से समुद्र में Coast Guard की तैयारी कैसे है सर?
हमारी तैयारी बहुत पहले से शुरू हो गई थी। हमने समुद्र में ये इंश्योर किया है कि कोई भी मर्चेंट मेरिनर ना फंसा हो, कोई भी फिशिंग बोट ना फंसी हो, उन सबको हमने वहां से हटा दिया है। अब हमने अपने जो बड़े जहाज हैं, offshore patrol vessels, fast patrol vessels और इंटरसेप्टर बोट्स गुजरात में तैयार रखी हुई हैं। तीन फास्ट ऑफशोर पेट्रोल वेसल हैं, चार फास्ट पेट्रोल वेसल्स हैं और आठ इंटरसेप्टर बोट्स गुजरात में रेस्क्यू एंड रिलीफ मोड में तैयार रखी हुई हैं। उसके बाद हमने गुजरात में ही तीन डॉर्नियर एयरक्राफ्ट और एक एएलएच रखा हुआ है, अगर कहीं पर भी हमको रेस्क्यू एंड रिलीफ की जरूरत पड़ती है उसके लिए।
तो क्या जो पहले के लिए तैयारी करनी हो और उसके बाद जो तबाही मचेगी उससे भी निपटने की तैयारी, उसके बाद भी जो है कई सारे एसेट हैं।
जी हाँ, उसके बाद निपटने के लिए हमने डिजास्टर रिस्पॉन्स टीम्स होते हैं, डीआरटीज जिसे बोलते हैं, वो हमने तेईस तैयार कर रखी है। आठ Coast Guard स्टेशन है गुजरात में, तेईस हमने डीआरटीज तैयार रखी हुई हैं। इन तेईस डीआरटीज में हमने उनतीस जेमिनी बोट्स दे के रखी हुई हैं, हजार तकरीबन लाइफ जैकेट्स हैं, लाइफ बॉयज दे के रखे हुए हैं और तकरीबन पाँच सौ हमारे सैनिक जो हैं वो तैयार हैं स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन की, बाकी आर्म फोर्सेस जो हैं उन सब के साथ मिलके मदद करने के लिए।
तो सर क्या लगता है कि जिस रफ्तार से बिपरजॉय जो आ रहा है कितनी तबाही मचा सकता है? क्या कुछ अनुमान आप लोग का कुछ असेसमेंट अभी तक हुआ है सर कुछ?
देखिए, समुद्र में जो वो तबाही मचा सकता था उसको वो ना करे, वो हमारा काम है। वो हमने इंश्योर कर रखा है कि समुद्र में इस वक्त फिशरमैन ना हो। उसके बाद हम state administration, arm forces, NDRF के साथ खड़े हुए हैं ताकि तबाही कम से कम हो। जितना आप देख रहे होंगे एनडीआरएफ, एसडीआरएफ ने बहुत अच्छा काम किया कर रखा है, सारे लोग वहां से इवैक्यूएट कर दिए हैं, तबाही मिनिमम हो, that they have ensured. And इसमें IMD की भी प्रेडिक्शन को सराहना देनी पड़ेगी, उनकी जो IMD की प्रेडिक्शन है बहुत सटीक है।
तो जाहिर सी बात है कि Coast Guard की कोशिश है कि कम से कम तबाही हो और उससे निपटने के तमाम उपाय किए गए हैं। नई दिल्ली में कैमरामैन सुशील राठी के साथ Rajeev Ranjan, NDTV India.